Hello everyone, welcome to agriculture Adda 24/7। Agriculture Adda 24/7 में आपका स्वागत है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं okra. क्या वेजिटेबल्स हम लोग पढ़ रहे हैं? वेजिटेबल में हम लोग okra पढ़ने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्रॉप है क्योंकि यहाँ से ढेर सारे क्वेश्चंस आपके बनते हैं। ठीक है, तो अब हम लोग धीरे धीरे करके वेजिटेबल क्रॉप्स को कंप्लीट कर रहे हैं। फ्रूट हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं और अब हम लोग वेजिटेबल को पढ़ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि आज क्या खास होने वाला है इस क्रॉप में। चलिए तो शुरू करते हैं अपनी क्लास को। और शुरू करने से पहले जो बच्चे हमारे साथ चैनल पर नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें। और जिन्होंने अड्डा का मोबाइल ऐप नहीं डाउनलोड किया है वो अड्डा का मोबाइल ऐप यानी कि adda247 का मोबाइल ऐप डाउनलोड कर लें। क्यों? मोबाइल ऐप पर बहुत ढेर सारे आपको चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि आपको यूट्यूब के वीडियोस के लिंक भी वहां पर मिलेंगे और साथ ही साथ आपको अगर आप कोई बैच परचेज करते हैं तो वहां पर एज़ कंपेयर टू वेबसाइट आपको ढेर सारे ऑफर्स भी मिलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी क्लास को और देखते हैं कि आज हम लोग क्या खास पढ़ने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो अपनी क्लास में देखते हैं। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं okra. क्या पढ़ने वाले हैं? okra पढ़ने वाले हैं। देखो इसका दूसरा नाम लेडी फिंगर भी होता है। क्या होता है? लेडी फिंगर भी होता है। क्यों? क्योंकि ये देखने में बिल्कुल कैसी लगती है, जैसे लेडी फिंगर होती है, यानी कि लेडीज़ की फिंगर होती है वैसी लगती है, इसलिए इसको लेडी फिंगर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? लेडी फिंगर भी कहते हैं। ठीक है, लेडी फिंगर कहते हैं। ठीक है, चलिए अब हम इसके बात करेंगे नाम की, यानी कि साइंटिफिक नेम की बात करेंगे। तो इसका जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है एबेलमॉस्कस स्कुलेंटस। क्या होता है? इसका जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है एबेलमॉस्कस स्कुलेंटस। और अगर हम इसके फैमिली की बात करें तो फैमिली क्या होती है? फैमिली होती है मालवेसी। कौन सी? मालवेसी फैमिली। वही फैमिली है जो आपकी किसकी होती है? कॉटन की होती है। ठीक है, तो ऐसे करके आप इसको रिलेट कर पाएंगे कि एबेलमॉस्कस स्कुलेंटस इसका साइंटिफिक नेम होता है और मालवेसी इसकी फैमिली होती है। क्या होती है? मालवेसी इसकी फैमिली होती है बच्चे। तो ये हो गया आपका एबेलमॉस्कस स्कुलेंटस और फैमिली मालवेसी। चलिए क्रोमोसोम नंबर की बात करें तो टू एन बराबर लिखा है बहत्तर टू वन फोर्टी फाइव और उसके आगे लिखा है पॉलीप्लाइड। क्या लिखा है? उसके आगे लिखा है पॉलीप्लाइड। देखो बच्चे ये बहत्तर से लेके एक सौ चवालीस यहाँ पर क्यों लिखा है? क्योंकि इसकी ढेर सारी स्पीसीज होती हैं, यानी कि जो आपका okra है उस okra में काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट टाइप की स्पीसीज होती हैं, इसलिए इसको आप क्या कहते हैं, आप इसमें बहत्तर से लेके एक सौ चवालीस आपका लिखा है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा और पूछा जाएगा कि जनरली जो आपका क्रॉप होती है, यानी कि जनरली जो okra है उसमें कितने क्रोमोसोम नंबर पाए जाते हैं, तो आप क्या बताएंगे? तब आप बताएंगे कि मोस्ट ऑफ द जो okra है उसमें आपके 130 पाए जाते हैं। कितने? टू एन बराबर 130 क्रोमोसोम नंबर आपके पाए जाते हैं। ये आप इसको सही करेंगे, ठीक है। किसको? इसको सही करेंगे। यहाँ पर बहत्तर सौ बहत्तर से लेकर 144 लिखे हुए हैं, तो इनको आपको परेशान नहीं होना है। क्यों? क्योंकि अलग अलग स्पीसीज में संख्या बढ़ जाती है, यानी कि प्लॉइडी लेवल अगर डिफरेंट हो जाएगा तो प्लॉइडी लेवल डिफरेंट होने की वजह से गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन आ जाएगा। जनरली आपका अगर पूछा जाएगा तो मोस्ट ऑफ द केसेस में आप 130 को सही करेंगे। 130 आपके बिल्कुल ठीक होते हैं। क्या होते हैं? 130 क्रोमोसोम आपके जनरली पाए जाते हैं, ठीक है। यहां तक कोई डाउट तो नहीं है आपका, ठीक है। चलिए, जो आपकी कल्टीवेटेड okra होती है, कौन सी? जो हम लोग खेती करते हैं, जिसकी जो कल्टीवेटेड okra है वो आपकी एम्फीडिप्लॉयड होती है। क्या होती है? एम्फीडिप्लॉयड होती है। और एम्फीडिप्लॉयड और इसके क्रोमोसोम नंबर जो होते हैं वो मैंने जो आपको बताए अभी वो 130 होते हैं, इसलिए आप 130 को ठीक करेंगे। क्वेश्चन आपसे ऐसे ही पूछा जाएगा। बहत्तर से 144 यहाँ पर लिखे हुए हैं, लेकिन आपको इसमें डाउट नहीं होना है, कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलिए अब हम ओरिजिन प्लेस की बात करें तो इसका जो ओरिजिन प्लेस होता है वो आपका होता है साउथ अफ्रीका। कहाँ पर? okra का जो ओरिजिन प्लेस है बच्चे वो कहाँ पर है? वो आपका साउथ अफ्रीका में होता है, ठीक है। यहां तक चीजें क्लियर हैं। चलिए <coughs> यहां तक अगर चीजें क्लियर हैं तो अब हम बात करते हैं आगे। अब हम इसके बात करेंगे इंपॉर्टेंस की। किसके? इसके इंपॉर्टेंस की बात करेंगे कि आखिर में okra इतनी इंपॉर्टेंट क्रॉप क्यों है, ठीक है। okra आखिर में इंपॉर्टेंट क्रॉप इतनी क्यों है, तो हम इसके इंपॉर्टेंस की अगर बात करें बच्चे तो इंपॉर्टेंस देखते हैं। कह रहा भिंडी, हिंदी में इसको भिंडी भी कहते हैं, आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे, ठीक है। भिंडी भी इसको हिंदी में कहते हैं। कह रहा भिंडी हैज हाई आयोडीन कंटेंट, कह रहा है कि इसमें आयोडीन की अधिकता होती है और भिंडी में आयोडीन की अधिकता होती है तो आपको ये मालूम है कि जो आयोडीन होता है वो ग्वाइटर डिजीज जो होता है, जिसको घेंघा रोग बोलते हैं, जो गले में यहाँ पर होता है, उसमें क्या करता है, उसको क्योर करने का काम करता है। तो कह रहा है भिंडी has high iodine content and it has ability to control goitre. कह रहा है कि इसको ग्वाइटर डिजीज को कंट्रोल करने के लिए यूज किया जाता है बिकॉज इसमें आयोडीन की अधिकता होती है, ठीक है। पहली चीज। दूसरी चीज है, कह रहा भिंडी leaves are used in Turkey to reduce inflammation. कह रहा है कि टर्की में टर्की में भिंडी की जो लीव्स होती हैं उनको क्या करते हैं, उनको इन्फ्लामेशन डिजीज को रो-, इन्फ्लामेशन को रिड्यूस करने के लिए यूज किया जाता है। चलिए अब हमारे काम का पॉइंट है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कह रहा है the roots and the stem are used for clarifying cane juice and in the manufacturing of गुड़ और ब्राउन शुगर। ठीक है, तो कह रहा है कि जो हम लोग गुड़ बनाते हैं, ठीक है, क्या जो गन्ने के रस से गुड़ बनाया जाता है, उस गड़, उस गुड़ को क्या करते हैं, उस गुड़ को क्लेरिफाई करने के लिए यानी कि साफ करने के लिए, उसके अंदर जो इम्प्योरिटीज होती हैं उस इम्प्योरिटीज को अलग करने के लिए इसके स्टेम को और इसकी रूट्स को यूज किया जाता है। ठीक है, इसके स्टेम को और इसके रूट्स को डाला जाता है उस, जब हम क्या कर रहे होते हैं, गुड़ का मैन्युफैक्चरिंग कर रहे होते हैं, तो उसमें इसके स्टेम और रूट्स को डालते हैं, जिससे जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो एक तरफ हो जाती हैं और उनको निकाल कर अलग कर दिया जाता है। तो आपसे पूछा जाएगा कि केन जूस को क्लियरिफाई करने के लिए किसका यूज़ करते हैं, तो आप बताएंगे okra का यूज़ करते हैं। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चे, यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। ये ब्राउन शुगर आपका क्या है, आपने देखा होगा कि ब्राउन कलर की शुगर आती है मार्केट में, एक वाइट कलर की शुगर आती है जनरली जो आप देखते हैं, एक साथ ही साथ ब्राउन कलर की आती है। तो वो ब्राउन कलर की जो शुगर होती है उसको नेचुरल तरीके से क्लैरिफाई किया जाता है, यानी कि साफ किया जाता है, इसीलिए उसका कलर कैसा रहता है, ब्राउन रहता है, वाइट नहीं होता है। वाइट जो शुगर होती है उसमें बहुत सारी केमिकल्स का इस्तेमाल करते हैं तब जाकर वो वाइट होती है। ठीक है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बात करते हैं। कह रहा the, the plants are soaked in water and resulting solution is used as clarifier in jaggery manufacturing. कह रहा है कि अगर इसके प्लांट को, ठीक है, क्या अगर इसके प्लांट्स को पानी में सोक कर देंगे, यानी कि सोक करके रख देंगे, उससे जो सोल्यूशन बनेगा यानी कि जो लिक्विड होगा वो आपका यूज करते हैं जैगरी मैन्युफैक्चरिंग में, यानी कि वही जैगरी जो गुड़ की बात कर रहे थे उसी को जैगरी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जैगरी मैन्युफैक्चरिंग में भी इसको आप क्लेरिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो जो रस निकलता है यानी कि केन से आप जूस निकालते हैं, उसके बाद जब आप गुड़ बनाते हैं तो जो लिक्विड मटेरियल होता है उसको जैगरी बोलते हैं। तो वही सेम चीज़ है, जैगरी को चाहे आप स्टेम और रूट का यूज़ कर लें या फिर आप इसका वाटर को सोक करके उसका लिक्विड निकाल के उसका यूज़ कर सकते हैं आप क्लेरिफाइंग करने के लिए।
अगला पॉइंट है, कह रहा mature fruits and stem contained fruit fibre and used in paper industry. कह रहा है कि जो इसके स्टेम होते हैं और जो मैच्योर फ्रूट्स होते हैं उनमें फाइबर की अधिकता होती है, तो आप इनको एज ए फाइबर इंडस्ट्री में भी यूज़ कर सकते हैं पेपर मैन्युफैक्चरिंग के लिए। ठीक है, किसके मैन्युफैक्चरिंग के लिए? पेपर मैन्युफैक्चरिंग के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, ये यहाँ तक था। ये है आपका प्लांट, आपकी क्रॉप, यानी कि ये है क्या? ये है आपकी लेडी फिंगर, okra या फिर भिंडी। क्या है? okra या फिर भिंडी। सब लोगों ने इमेज देखी होगी, खूब अच्छे से खाया होगा, सब कुछ आपने देखा होगा। मुझे नहीं लगता है कि ऐसा कोई बच्चा होगा जिसने क्या इस क्रॉप को ना देखा हो। ठीक है, कोई है ऐसा जिसने नहीं देखा है इस वेजिटेबल को? चलिए, नहीं देखा है तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये इसका छोटा फ्रूट है, ये बड़ा फ्रूट है, यानी कि ये अब मैच्योरिटी की तरफ यानी कि हार्वेस्टिंग के लिए रेडी है। ठीक है, चलिए यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे? जल्दी से एक बार कमेंट करके बताओ कि हाँ सर यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। <coughs> चलिए अब हम लोग आगे बात करेंगे, अब हम बात करेंगे क्लाइमेट की। बच्चे ध्यान से देखना, ठीक है, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ ध्यान से पढ़ना, क्योंकि इसके तुरंत बाद यानी कि क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा आपसे, जितने भी क्वेश्चंस ज़्यादातर okra से रिलेटेड होंगे, जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो मैं आपसे यहाँ पर करवाऊंगा, आपको उसका जवाब देना होगा। ठीक है, चलिए क्लाइमेट की बात करते हैं। तो क्लाइमेट कह रहा है okra prefers warm climate, it is sensitive to frost and requires frost free growing period. कह रहा है कि okra जो है आपकी कैसी है, वार्म क्लाइमेट की क्रॉप है, यानी कि अगर वार्म क्लाइमेट की क्रॉप है तो आप इसको ये भी कह सकते हैं कि ये ट्रॉपिकल क्लाइमेट की, ट्रॉपिकल क्लाइमेट की क्रॉप है। किसकी? ट्रॉपिकल क्लाइमेट की क्रॉप है। ठीक है, it is sensitive to frost, frost के प्रति सेंसिटिव होती है और साथ ही साथ फ्रॉस्ट फ्री ग्रोइंग पीरियड इसको चाहिए, यानी कि जब फ्रॉस्ट के लिए सेंसिटिव है तो फ्रॉस्ट वाली कंडीशन में ये ग्रो नहीं कर पाएगी। कह रहा है कि ऑप्टिमम टेम्परेचर 24 टू 27 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी कि ऑप्टिमम टेम्परेचर क्या चाहिए, 24 से लेकर 27 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए। चलिए, very good morning, very good evening Shubham. चलिए बच्चे ध्यान से पढ़िएगा इस स्लाइड को, ठीक है। उसके बाद कह रहा है seed does not germinate when the temperature is below 20 degree centigrade. कह रहा है कि ऑप्टिमम टेम्परेचर चाहिए 24 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड, और अगर टेम्परेचर 20 डिग्री सेंटीग्रेड से बिलो हो गया, यानी कि 20 से नीचे हो गया, तो क्या होगा, आपका जो सीड है वो जर्मिनेट नहीं होगा। क्या नहीं होगा? सीड जर्मिनेट नहीं होगा। कह रहा plant growth is greater in rainy season. Rainy season यानी कि बरसात वाले सीजन में प्लांट की ग्रोथ बहुत फास्ट होती है, बहुत अच्छी होती है।
साथ ही साथ कंपेयर टू समर सीजन, अगर गर्मी के सीजन से तुलना करेंगे तो बरसात के सीजन में जो ग्रोथ है वो आपकी अच्छी होती है। और अगला पॉइंट है, कह रहा है temperature higher than 42 degree centigrade may cause flower drop. कह रहा है कि अगर टेम्परेचर 42 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो गया, किससे, 42 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो गया तो क्या हो जाएगा, तो फिर आपका फ्लावर ड्रॉप होने लगेंगे। ठीक है, यहाँ तक बच्चे चीज़ें क्लियर हैं। चलिए यहाँ तक अगर चीज़ें क्लियर हैं तो अब हम चलते हैं आगे, और आगे हम आपसे पूछते हैं क्या, आगे हम आपसे पूछते हैं क्वेश्चन। क्या पूछते हैं, आगे हम आपसे पूछते हैं क्वेश्चन। तो अब आप लोग हो जाओ तैयार कि क्वेश्चन क्या होगा और इसका जवाब आप लोग बहुत तेजी से कमेंट करेंगे। ठीक है, क्या करेंगे, उसके आगे फिर हम बढ़ेंगे और आगे चीज़ों को डिस्कस करेंगे। कह रहा suitable temperature for normal growth and development. कह रहा है कि नॉर्मल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए क्या टेम्परेचर सुटेबल होगा। चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं। पहला है 24 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड, 30 से 35, 12 से 15 या 35 से 45 डिग्री सेंटीग्रेड। जल्दी से कमेंट करो बच्चे कि क्या इसका सही जवाब होगा, क्या सही टेम्परेचर होगा इसकी नॉर्मल ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। चलिए जल्दी से बताइए क्या इसका सही जवाब होगा। आगे फिर हम चलेंगे, फिर हम अपनी चीज़ों को कंटिन्यू करेंगे। जो क्वेश्चन इस क्रॉप से बनेंगे इंपॉर्टेंट, वो हम यहाँ पर आपके साथ डिस्कस करेंगे। चलिए, अखिल कह रहे हैं 24 से 28 डिग्री सेंटीग्रेड, सोनू ने कहा ए। और कमेंट करो बच्चे, देखें क्या सही है, आपने जो पढ़ा है आप ध्यान से पढ़ रहे हैं या फिर नहीं पढ़ रहे हैं। चलिए, सोनू का जवाब ए है, जर्नैल कह रहे हैं ए। और बच्चे कमेंट करो जल्दी से कि क्या होगा इसका सही जवाब। तो देखो बिल्कुल सही बात है, अभी तक सबने सही जवाब दिया है। 24 से 28, पीछे हमने लिखा था 24 से 27 डिग्री सेंटीग्रेड क्या होता है, सबसे अच्छा टेम्परेचर होता है ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। चलिए शुभम का भी जवाब सही है, तो सही जवाब क्या होगा, ये होगा। तो इसका मतलब है कि आप लोग ध्यान से पढ़ रहे हैं। चलिए बहुत अच्छी बात है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है suitable temperature for flower bud drop. क्या कह रहा, फ्लावर बड ड्रॉप होने के लिए क्या सुटेबल टेम्परेचर होगा। चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, कौन कौन से। पहला है 40 डिग्री, दूसरा है 50 डिग्री, तीसरा है 28 डिग्री, चौथा है 42 डिग्री। जल्दी से बताओ क्या होगा इसका सही जवाब। कह रहा सुटेबल टेम्परेचर फॉर, क्या होगा, suitable temperature for flower bud drop. चलिए <coughs> जल्दी से बताओ बच्चे, पीछे मैंने सारा कुछ डिस्कस कराया है आपको, अभी आप लोग बहुत तेजी से कमेंट करिए, इतना समय नहीं है बच्चे, हम लोग आगे चलेंगे, आगे और भी चीजों को डिस्कस करना है और भी पढ़ना है। चलिए <coughs> सोनू कह रहे हैं ए, जर्नैल कह रहे हैं बयालीस, अखिल बयालीस। चलिए और बताइए बच्चे, इसका मतलब है कि आप लोग ध्यान से नहीं पढ़ रहे हैं। क्या ध्यान से नहीं पढ़ रहे हैं आप लोग? ध्यान से नहीं पढ़ रहे हैं। चलिए, ना तो ए होगा, ना बी होगा, ना सी होगा, सही ऑप्शन है आपका डी, यानी कि कुछ लोगों ने ही सिर्फ सही बताया है जो लोग ध्यान से पढ़ रहे हैं। मैंने अभी आपको पीछे बताया था स्लाइड में कि अगर टेम्परेचर मोर देन 42 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा तो फ्लावर ड्रॉप होने लगेंगे, फ्लावर बड ड्रॉप होने लगेंगी। क्या होगा? फ्लावर बड ड्रॉप होने लगेगी। तो भैया 42 डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ ऑप्शन में है तो वही सही होगा। चलिए, वेरी गुड इवनिंग राजेश। तो बच्चे ध्यान से आप लोग पढ़िए। अब हम लोग चलते हैं आगे, फिर पढ़ेंगे और उसके बाद फिर क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग आगे चलते हैं, सॉइल की बात करते हैं। किसकी? जहां पर थे वहीं पर वापस आते हैं। कह रहा it can be grown in sandy loam soil, however clay loam soil give good yield. कह रहा है कि ये सैंडी लोम सॉइल में ग्रो कर सकते हैं। I am your new student, बहुत अच्छी बात है बच्चे, आप क्लास में रुकिए, देखिए और फिर क्लास में हम सारी चीज़ें बताएंगे। जर्नैल कह रहे हैं okra सोइंग टाइम क्या है। बच्चे आप इंतजार रखिए, सारी चीज़ें आपको इसमें मिलेंगी, आपके जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। नहीं होंगे तो लास्ट में हम आपको पांच मिनट का समय देंगे, आप अपने डाउट्स पूरे रखिएगा, ठीक है। चलिए, कह रहा ideal soil should be rich in organic manure and it should be well drained and heavy high organic content. कह रहा है कि जो आपकी सॉइल है वो आपकी सॉइल क्या होनी चाहिए, ऑर्गेनिक मैटर में रिच होनी चाहिए और साथ ही साथ वेल ड्रेन्ड यानी कि ड्रेनेज की फैसिलिटी यानी कि जल निकास की सुविधा होनी चाहिए। Roots are sensitive to high water stagnation, यानी कि अगर वाटर स्टैग्नेशन होगा, ज़्यादा वाटर स्टैग्नेशन होगा तो वहां पर क्या होगा, रूट सेंसिटिव होती हैं, यानी कि रूट्स सही से डेवलप नहीं होंगी। और पीएच की बात करें तो 6 टू 6.8 पीएच सफिशिएंट होता है okra की कल्टीवेशन के लिए। कितना? 6 टू 6.8 पीएच सही होता है। कह रहा it can also be grown in saline soil up to EC value of 6 millimhos per centimetre. कह रहा है कि ये आपका सैलाइन सॉइल में ग्रो करेगा बहुत अच्छे से। कब, कितनी ईसी वैल्यू तक? ईसी वैल्यू 6 तक ये बहुत अच्छे से ग्रो करेगा, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं टाइम ऑफ सोइंग की। किसकी? टाइम ऑफ सोइंग की बात करते हैं। जर्नैल पूछ रहे थे, अब बच्चे आ गया आपका क्वेश्चन, ठीक है। कह रहा in northern India summer crop is sown in February to March. कह रहा है कि उत्तर भारतीय क्षेत्र में जो क्रॉप है वो सो की जाती है फरवरी और मार्च में, and South India, in South India generally sown in November.
as a main crop. कह रहा है कि साउथ इंडिया में मेन क्रॉप के तौर पर कब? नवंबर में ग्रो करते हैं। और साउथ इंडिया में जो समर क्रॉप है, देखो बच्चे ध्यान रखना, दो क्रॉप ली जाती हैं साउथ नॉर्थ इंडिया में। कितनी? दो क्रॉप ली जाती हैं। एक तो आपकी समर क्रॉप ली जाती है, कौन सी? एक तो आपकी समर क्रॉप ली जाती है जो आपकी ग्रो करती है किसमें? फरवरी मार्च में। और आपकी दूसरी रैनी सीजन में क्रॉप ली जाती है, किसमें? रैनी सीजन में क्रॉप ली जाती है जो कि आपकी ग्रो होती है जून जुलाई में। ये आपकी दो ग्रो कराई जाती हैं। और साउथ इंडिया में आपकी जो उगती है वो नवंबर में as a main crop grow कराई जाती है। ठीक है, तो साउथ इंडिया वाला आपसे नहीं पूछा जाता है, पूछा जाता है समर और रैनी सीजन वाला। कौन सा? समर और रैनी सीजन वाला पूछा जाता है। तो समर में आप बताएंगे कि समर में आप फरवरी और मार्च में ग्रो करते हैं। ठीक है, किसमें? फरवरी और मार्च में ग्रो करते हैं। और रैनी सीजन वाली जो क्रॉप है वो आपकी कब? वो आपकी जून जुलाई में करते हैं। कब करते हैं? जून जुलाई में करते हैं। ठीक है बच्चे, यहां तक चीजें क्लियर हैं। अब आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। ठीक है, चलिए तो अब हम आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं सीड रेट की। किसकी? सीड रेट की हम बात करते हैं कि कितना सीड रेट चाहिए होगा। यहां से तो क्वेश्चन बहुत बनता है, आपने अगर पुराने पेपर देखे होंगे तो आपको आइडिया होगा कि यहां से कितना क्वेश्चंस बनता है। देखो सीड रेट की बात करें तो कह रहा है 20 से 25 किलोग्राम पर हेक्टेयर। कब? समर सीजन की जो क्रॉप होगी उसमें 20 से 25 किलोग्राम। ठीक है, हाँ बिल्कुल सही बात है। और जो रैनी सीजन की क्रॉप होगी वो 12 से 15 किलोग्राम पर हेक्टेयर होगी। किसमें? रैनी सीजन में। अब यहां पर आप देख रहे होंगे कि जो सीड रेट है उसमें जस्ट डबल का अंतर है। तो बच्चे क्वेश्चन इसीलिए यहां से बनता है क्योंकि आंसर ही कुछ ऐसा है। क्या है? आंसर ही कुछ ऐसा है, इसलिए क्वेश्चन यहां पर बनता है। ठीक है, 20 किलोग्राम और 8 से 10 किलोग्राम। बच्चे 20 से 25 किलोग्राम आपको लिखा मिलेगा। 20 किलोग्राम आप पढ़े हो कोई बात नहीं, लेकिन उसमें थोड़ा सा और पढ़ लो। क्या 20 से 25 किलोग्राम और 12 से 15 किलोग्राम ही सही है। आप जो पढ़े हो वो आप एस एन गुप्ता से पढ़े होगे। किससे? एस एन गुप्ता वाली बुक से पढ़े होगे, इसलिए थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, तो 20 से 25 किलोग्राम पर हेक्टेयर होता है समर क्रॉप के लिए और 12 से 15 किलोग्राम होता है किसके? रैनी सीजन की क्रॉप के लिए। अब देखो बच्चे अंतर क्यों इतना आ रहा है, देखो अंतर क्यों आ रहा है। अगर आपने शुरुआत में क्लास देखी होगी तो वहां पर मैंने आपको बताया था कि जो रैनी सीजन की क्रॉप होती है वो आपकी बहुत अच्छी ग्रो करती है और कंपेयर टू किसके? समर सीजन की क्रॉप के।
समर सीजन की क्रॉप की तुलना में रैनी सीजन वाली क्रॉप आपकी बहुत अच्छी ग्रो करती है। तो यहाँ पर जर्मिनेशन भी फास्ट रहता है, इस वजह से मॉइस्चर भी आपका परफेक्ट रहता है, इस वजह से आपका सीड रेट क्या होता है, कम होता है। ठीक है, तो ये आप सीड रेट याद रखेंगे। सीड रेट से बहुत बार क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। किससे? सीड रेट से बहुत बार क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, यानी कि एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे, हमेशा समर सीजन की क्रॉप से ही क्वेश्चन बनता है, क्योंकि इसी का सीड रेट ज़्यादा होता है। नॉर्मली बच्चे समझते हैं कि 10 से बारह, बारह से 15 किलोग्राम होगा तो हम क्या करेंगे, यही टिक कर देंगे। ठीक है, चलिए अब हम आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं स्पेसिंग की। किसकी बात करते हैं? अब हम बात करते हैं स्पेसिंग की। तो स्पेसिंग देखते हैं, कह रहा है spacing adopted in summer season crop is 30 गुणा तीस centimetre, whereas rainy season crop is sown in row as a spacing of 60 गुणा तीस सेंटीमीटर। ठीक है, क्या समर सीजन की जो क्रॉप है वो 30 गुणा तीस सेंटीमीटर के स्पेसिंग से ग्रो कराई जा रही है और रेनी सीजन की क्रॉप आपकी 60 गुणा साठ से। तो देखो बच्चे, रेनी सीजन का सीड रेट वैसे भी कम था, कितना था, 12 से 15 किलोग्राम था। तो सीधी बात है, जब सीड रेट कम होगा तो क्या होगा, स्पेसिंग आपकी ज़्यादा हो जाएगी। और यहाँ पर सीड रेट था ज़्यादा, यानी कि था 20 से 25 किलोग्राम, तो सीधी बात है बच्चे कि स्पेसिंग क्या हो जाएगी, आपकी कम हो जाएगी। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं। चलिए यहां तक चीजें क्लियर हैं। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि अंतर सीड रेट और स्पेसिंग से भी थोड़ा सा आ जाता है, क्योंकि क्रॉप की ग्रोथ पर भी डिपेंड करता है कि हमारी क्रॉप किस स्पीड से ग्रो कर रही है। ठीक है, चलिए तो अब हम क्वेश्चन पूछते हैं आपसे। अब हमारा क्वेश्चन आया है, क्वेश्चन ये है कि which scientist started systematic research work on bhindi. हालांकि ये क्वेश्चन है भिंडी से, लेकिन मैंने आ, इसमें ऐसा कुछ बताया नहीं है आपसे। तो इसमें चार ऑप्शन हैं। पहला ऑप्शन है doctor Harbhajan Singh, BP Pal, doctor Reddy and Majumdar और डॉक्टर शास्त्री। तो किसने रिसर्च वर्क किया है, सिस्टमिक रिसर्च वर्क किया है भिंडी में? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए, देखें किसको किसको मालूम है कि किसने है, नहीं तो मैं तो आपको यहाँ पर बताऊंगा। ठीक है, चलिए, कौन साइंटिस्ट हैं जो भिंडी से रिलेटेड हैं, जिनका वर्क भिंडी पर किया है? एक, चलिए अंकित कह रहे हैं डॉक्टर हरभजन, और देखें और किसको किसको मालूम है। चलिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे, जल्दी से बताओ क्या होगा इसका सही जवाब। चलिए और बताइए बच्चे, क्या होगा इसका सही जवाब।
चलिए, कुछ लोग डी बता रहे हैं डॉक्टर शास्त्री को, बाकी ज़्यादातर बच्चे हरभजन सिंह को बता रहे हैं या डॉक्टर हरभजन सिंह को। तो सही जवाब जो है वो है डॉक्टर हरभजन सिंह। क्या डॉक्टर हरभजन सिंह जो थे, इनका नाम रिलेटेड है किससे? भिंडी की क्रॉप से। आपका सिस्टमिक रिसर्च वर्क जो है वो इन्होंने ही किया था, तो इसको आप याद रखेंगे। क्वेश्चन के तरीके से आपको, क्वेश्चन के माध्यम से एक कॉन्सेप्ट आपका ये क्लियर हो गया। चलिए, बहुत अच्छी बात है, अब आपको पता चल गया होगा कि किसने किया था। अब हम लोग आगे चलते हैं, पुराने अपने उस पर आते हैं और अब हम बात करते हैं वैरायटीज़ की। किसकी बात करते हैं? अब हम बात करेंगे बच्चे वैरायटीज़ की, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छी बात है, जिन्होंने ए ऑप्शन को जवाब दिया है बिल्कुल सही दिया है। वैरायटी की बात करेंगे, पहली वैरायटी है आपकी पूसा मखमली। क्या है? पूसा मखमली वैरायटी है और ये आई ए आर आई से रिलीज्ड वैरायटी है। कहाँ से? आई ए आर आई से रिलीज्ड वैरायटी है। चलिए, doctor Shastri related to paddy. हाँ बच्चे, वो क्वेश्चन बनाने की वजह से मैंने ऐसे ही ऑप्शंस डाल दिए हैं। चलिए, पूसा मखमली आपका किससे है? आई ए आर आई से रिलेटेड है, यानी कि पूसा मखमली जो वैरायटी है वो आपकी आई ए आर आई से रिलीज की हुई है। चलिए, दूसरी वैरायटी है Punjab number one. Punjab number one variety है, ये पी ए यू लुधियाना से रिलीज की हुई है। और अगली वैरायटी है आपकी, ये है आपकी पंजाब पद्मिनी। कौन सी? पंजाब पद्मिनी वैरायटी है, ये आपकी रिलीज किससे है? Released by P A U Ludhiana. Fruits are quick growing, dark green, hairy, five ridged. Five ridged आप समझते हैं, आपने अगर भिंडी को ध्यान से देखा होगा तो उसमें यहाँ पर ऐसे लाइनें होती हैं, रिजेज होती हैं, तो वही कह रहा है कि फाइव रिजेज होती हैं and remain tender for a longer period, और काफ़ी लंबे समय तक ये एज ए टेंडर आपकी रह सकती है, यानी कि मुलायम रह सकती है। अगला पॉइंट है, अगली वैरायटी है आपकी पूसा सावनी। ये भी आपकी I A R I new Delhi से रिलीज है। क्यों? क्योंकि जितनी भी वैरायटी के आगे पूसा लगता है वो आपकी आई ए आर आई से रिलीज्ड होती हैं, ठीक है। किससे होती हैं? आई ए आर आई से रिलीज्ड होती हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगली वैरायटी है परभनी क्रांति और उसके बाद है अर्का अनामिका। ये आपकी वैरायटी है। अर्का अनामिका वैरायटी आपकी आई I H R से रिलीज्ड है। क्यों? क्योंकि उसके आगे अर्का अनामिका लगा है। चलिए चलिए बहुत अच्छी बात है। अखिल देखो पहले से ही बता रहे हैं कि ढेर सारी वैरायटीज आपकी हैं। चलिए अब बताइए बच्चे, यहां पर मजा आएगा, ये क्वेश्चन आपका काम का होने वाला है। कह रहा है which variety possess resistant to yellow vein mosaic virus and tolerance to jassid and cotton bollworm is. कह रहा कौन सी वैरायटी है जो आपकी रेसिस्टेंट है येलो वेन मोज़ेक वायरस के लिए और टॉलरेंस है जैसिड के लिए और साथ ही साथ कॉटन वॉलवर्म के लिए भी टॉलरेंट है। ऑप्शन है आपका पूसा सावनी, परभनी क्रांति, अर्का अनामिका या फिर पंजाब पद्मिनी। ये क्वेश्चन बताओ, मजा तो यहाँ पर आने वाला है। क्या मजा तो यहाँ पर आने वाला है? कौन सा इसका सही जवाब होगा? आप बताओ बच्चे, क्या होगा इसका सही जवाब? सोनू कह रहे हैं बी परभनी क्रांति। चलिए और बताइए क्या होगा इसका सही जवाब। चलिए थोड़ा सा बच्चे कंफ्यूजिंग है, आपको मालूम है, हाँ आपने पढ़ा है, लग रहा है कि आपने पढ़ी है चीज़ों की, चीज़ों को, लेकिन अब इसको बताओ कि इसमें क्या सही जवाब होगा, कौन सी वैरायटी है जो इतने सारी चीज़ों के लिए रेसिस्टेंट होती है। चलिए ये क्वेश्चन मज़ेदार होने वाला है, मज़ेदार है या नहीं है ये बताओ पहले। चलिए मुझे पता था आप लोग क्या बताओगे, परभनी क्रांति को ही बताओगे। हालांकि परभनी क्रांति भी आपकी येलो वेन रेसिस्टेंट होती है, आप बिल्कुल सही बता रहे हैं, लेकिन इसका जो सही जवाब है वो है आपका पंजाब पद्मिनी। कौन सा? पंजाब पद्मिनी सही जवाब है, इसीलिए मैंने ऑप्शन को लास्ट में रखा था। क्या लास्ट में रखा था? इसका सही जवाब है पंजाब पद्मिनी। हालांकि परभनी क्रांति भी आपका येलो वेन रेसिस्टेंट है, लेकिन क्वेश्चन में और भी चीजें लिखी हैं वो आपने ध्यान नहीं दी। क्या वो आपने ध्यान नहीं दी? मजेदार है बिल्कुल। चलिए हाँ, तो फिर मजेदार है तो फिर अब आपको ये गलती नहीं होगी। क्या है इसका सही जवाब है पंजाब पद्मिनी। क्यों? क्योंकि इसमें ऑफ क्वेश्चंस में कुछ चीजें और भी ऐड थी, जिन बच्चों ने जवाब भी दिया है सही दिया है। हालांकि परभनी क्रांति भी आपकी yellow vein mosaic virus resistant होती है, नो डाउट, बिल्कुल सही होती है, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ जैसेड और कॉटन वॉलवर्म के लिए टॉलरेंट कौन होती है? आपकी पंजाब पद्मिनी होती है। ठीक है बच्चे, यहां तक चीजें क्लियर हैं। चलिए अब हम आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं मैन्योरिंग की। किसकी बात करते हैं? मैन्योरिंग की बात करते हैं। कह रहा well decomposed F Y M at the rate of 20 से 30 kilogram per hectare applied through in soil about 20 days before. देखो बच्चे 20 से 30 किलोग्राम तो नहीं होगा, क्या होगा? टन होगा।
टन होगा, क्योंकि एक हेक्टेयर में 20 से 30 किलोग्राम एफवाईएम से होगा ही क्या, क्या 20 से टन। हाँ चलिए, कॉटन बॉलवर्म की वजह से। चलिए देखो यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, कह रहा है कि well decomposed FYM at the rate of 20 से 30 किलोग्राम, किलोग्राम नहीं होगा, क्या होगा, 20 से 30 टन होगा per hectare applied is in soil about 20 days before sowing. कह रहा सोइंग के 20 दिन पहले, ठीक है, क्या होगा, 20 दिन पहले आपका 20 से 30 टन एफवाईएम अप्लाई किया जाएगा। कह रहा बिसाइड दिस, यानी कि उसके बाद कह रहा 100 किलोग्राम नाइट्रोजन, 60 किलोग्राम फास्फोरस और पोटास आपका दिया जाएगा। वो भी कैसे, नाइट्रोजन की आधी मात्रा दी जाएगी। कह रहा रिकमेंडेड हाफ नाइट्रोजन, यानी कि 100 में से 50 किलोग्राम नाइट्रोजन और बाकी की फास्फोरस और पोटास दी जाएगी। उसके साथ साथ क्या होगा, applied 30 to 45 days of sowing at a top dressing, यानी कि दो किस्तों में आप देना है। पहले में आपको आधी नाइट्रोजन, पूरा फास्फोरस और पूरा पोटास देना है। उसके बाद बचा हुआ नाइट्रोजन आपको कब देना है, 45 दिन पे आपको देना है, ठीक है, एज ए टॉप ड्रेसिंग के तौर पर। चलिए 20 से 30 टन पर हेक्टेयर होगा। हाँ बच्चे, वो टाइपिंग मिस्टेक है, वो ध्यान नहीं दिया है टाइपराइटर ने, तो वो आपका टन होगा, ठीक है, मैंने इसीलिए आपको उसको काट दिया है। चलिए बाकी आप लोग समझदार हो, आप लोग खुद समझ गए कि टन ही होगा। चलिए अब अगला क्वेश्चन फिर हमारे पास आ गया। अगला क्वेश्चन है, कह रहा yellow vein mosaic virus is due to, कह रहा येलो वेन मोज़ेक वायरस किससे होता है। चलिए yellow vein mosaic is due to किससे होता है। चलिए बहुत अच्छी बात है बच्चे, जल्दी से बताओ क्रोमोसोम नंबर कितने होते हैं okra में? 130 होते हैं बच्चे, 130 क्रोमोसोम नंबर होते हैं और एम्फी डिप्लॉयड होता है आपका, क्या एम्फी डिप्लॉयड होता है। जो आपकी कल्टीवेटेड को okra होती है वो आपकी एम्फी डिप्लॉयड होती है। हालांकि होते तो बहुत ज़्यादा हैं, 170 तक होते हैं, लेकिन जो आपकी कल्चरेबल okra होती है यानी कि जिसकी कल्टीवेशन की जाती है उसमें आपके 130 होते हैं। क्या होते हैं? 130 होते हैं। इस क्वेश्चन का जवाब दो, क्या होगा इसका? Yellow vein mosaic is due to किसके द्वारा होता है येलो वेन मोज़ेक? बैक्टीरिया है, फंगस है, वायरस है या फिर एल्गी है? चलिए टू एन बराबर चौबीस, चौबीस कौन कह रहा भैया? चौबीस नहीं होते हैं बाबूजी। सर कहीं तो बत्तीस और बहत्तर लिखा रहता है, बहत्तर लिखा होगा, मानते हैं बहत्तर लिखा होगा। मैंने आपसे क्या कहा कि मैंने शुरुआत में जब पहली स्लाइड देखना वीडियो की, उसमें भी मैंने आपको बताए हैं बहुत सारे, ठीक है, लेकिन मैंने आपको एक चीज बताई कि जो कल्टीवेटेड है यानी कि जिसकी खेती की जा रही है उसमें आपके जनरली 130 होंगे। अगर आपसे पेपर में पूछा जा रहा है तो आप 130 को ही सही करना बच्चे, ठीक है। ये एम्फी डिप्लॉयड क्या होता है? ये एक प्लॉइडी लेवल होता है, प्लॉइडी लेवल होता है अलग अलग प्लॉइडी लेवल में।
चलिए क्या होता है, ये वायरस है, बिल्कुल सही बात है बच्चे, वायरस से होता है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला है, हम लोग हार्वेस्टिंग की तरफ बढ़ रहे हैं, उसके बाद और क्वेश्चन आपके आएंगे। चलिए कह रहे सर पढ़ाई में मन फोकस की कमी है, क्या करें? देखो बच्चे, मन नहीं लगता है तो आपको जो चीज अच्छी लगती है, जिस जो क्रॉप जो सब्जेक्ट आपको पसंद है उसको लेके पढ़ा करो। जब मन ना लगा करे तब उसी सब्जेक्ट को उठाओ पढ़ो, जब आपका मन लगे तब आप अपने हिसाब से जो आपको सब्जेक्ट कम आता है उसको पढ़ो, ठीक है। ऐसे आपको मन लगाओ, मन लगाओगे तो ही लगेगा, मन तो बड़ा विचलित रहता है, ठीक है, आज यहाँ तो कल वहाँ, पल में इधर उधर भागता है। चलिए हार्वेस्टिंग की बात करते हैं बच्चे। कह रहा है pods are ready for harvesting in about 45 to 65 days after sowing. कह रहा सोइंग के 45 से 65 दिन बाद क्या होगा, सोइंग के 45 से 65 दिन बाद आपका रेडी हो जाता है हार्वेस्टिंग के लिए। सर एम्फी डिप्लॉयड क्या होता है? एम्फी डिप्लॉयड बच्चा होता है, ये एक प्लॉइडी लेवल होता है। क्या होता है? प्लॉइडी लेवल होता है। तो प्लॉइडी लेवल में डिफरेंट डिफरेंट प्लॉइड्स होते हैं, इसलिए ये एम्फी डिप्लॉइड है, क्योंकि इसकी कई सारी स्पीसीज होती हैं, उनके प्लॉइडी लेवल अलग अलग होते हैं, इस वजह से इसको एम्फी डिप्लॉइड कहा जाता है, ठीक है। चलिए <laughs> कह रहा है दिल है कि मानता नहीं, भैया दिल को मनाओ सब मान जाएगा, ठीक है, कहीं नहीं भागा जा रहा है। Depending on only tender fruits are to be picked. कह रहा 45 से 65 दिन में हार्वेस्ट हो जाते हैं और क्या होता है, आपके पिक कर लिए जाते हैं टेंडर फ्रूट्स, मुलायम फ्रूट्स ही आपको पिक करने हैं, मैच्योर हो जाएगा तो फिर बेकार हो जाता है। कह रहा in case of Pusa Savani variety, कह रहा पूसा सावनी वैरायटी के केस में, ठीक है, चलिए पूसा सावनी वैरायटी के केस में fruit will reach 10 centimetre about 6 days after anthesis. कह रहा पूसा सावनी के केस में जो फ्रूट होंगे वो एंथेसिस के 10 दिन बाद कितने हो जाएंगे, 10 सेंटीमीटर के हो जाएंगे 6 डेज के बाद, यानी कि एंथेसिस के निषेचन के छठवें दिन के बाद कितने हो जाएंगे, 10 सेंटीमीटर के हो जाएंगे। तो आपका क्या होगा, ठीक है, आपका फ्रूट हार्वेस्ट हो जाएगा। कह रहा in case of Punjab Padmini variety fruit will gain 10 centimetre length in about 5 days of anthesis, यानी कि पंजाब पद्मिनी वैरायटी के केस में आपके फ्रूट 5 दिन में एंथेसिस के 5 दिन के बाद आपके 10 सेंटीमीटर के हो जाएंगे, यानी कि लगभग हार्वेस्टिंग के बराबर आपके पहुंच जाते हैं। कह रहा picking are taken an interval of 4 days. कह रहा जो हार्वेस्टिंग है वो आपको 4 दिन के किस पे, 4 दिन के इंटरवल पर करनी होती है, ठीक है। चलिए अब अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन बताओ, yellow vein mosaic of okra is transmitted by. कह रहा येलो वेन मोज़ेक किससे ट्रांसमिटेड होता है, एफिड, व्हाइट फ्लाई, जैसिड या फिर फ्रूट बोरर, किससे होता है? चलिए जल्दी से बताओ किससे होता है बच्चे।
चलिए जल्दी बताइए, जल्दी बताइए बच्चे क्या होगा इसका सही जवाब। येलो वेन मोज़ेक वायरस किससे होता है? चलिए अंकित कह रहे हैं बेमेसिया टेबेसाई वाइट फ्लाई। चलिए सफ़ेद मक्खी से, ठीक है बच्चे। चलिए राधे पटेल कह रहे हैं बी यानी कि वाइट फ्लाई से। और चलिए शुभम कह रहे हैं बी। चलिए किससे होगा? व्हाइट फ्लाई से ही होता है बच्चे। बाकी लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं, जल्दी से करो बच्चे कमेंट। किससे होता है? व्हाइट फ्लाई से होता है। देखो एक बच्चे ने जवाब भी दे दिया कि व्हाइट फ्लाई को क्या कहते हैं, व्हाइट फ्लाई का नाम भी बता दिया, बेमेसिया टबेसाई कहते हैं। बहुत अच्छी बात है बच्चे, क्या कहते हैं? व्हाइट फ्लाई को बेमेसिया टबेसाई भी कहते हैं। चलिए अब हम आगे चलते हैं, यील्ड की बात करते हैं। किसकी? यील्ड की बात करते हैं। कह रहा it varies from 60 to 75 quintal. क्या कह रहा? 60 to 75 quintal per hectare in summer and 120 to 125 quintal per hectare in rainy season. कह रहा समर में जो यील्ड होगी वो 60 से 75 किलोग्राम होगी और जो रेनी सीजन में होगी वो 120 से 125 क्विंटल आपकी होगी। कह रहा okra can be stored just for two to three days under room temperature condition. कह रहा अंडर रूम टेम्परेचर पर आप क्या कर सकते हैं, दो से तीन दिन, तीन दिन तक इसको स्टोर कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं बच्चे। चलिए तो ये थी आज की हमारी क्लास। उम्मीद करते हैं कि आपको क्लास पसंद आई होगी। बहुत सारे मज़ेदार हमने क्वेश्चंस भी इसमें डाले थे, तो आपको क्वेश्चंस भी पसंद आए होंगे। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो तो बच्चे ज़रूर बताया करो कि हाँ सर क्लास मुझे अच्छी लगी है, कमेंट बॉक्स में कमेंट भी किया करो। ठीक है, आपको मालूम है, ठीक है, समर में सीड रेट भी ज़्यादा लगती है और यील्ड भी कम होती है। हाँ बच्चे, क्यों? क्योंकि उस समय उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं होती है जितनी अच्छी ग्रोथ आपकी रेनी सीजन में होती है। ठीक है, तो इसीलिए प्रेफर्ड किया जाता है रेनी सीजन के फ्रूट क्रॉप को। चलिए, ये आपका इफ्को एजीटी का बैच है, ये आपका क्या हो रहा है, इफ्को एजीटी का बैच है आपका, और ये आपका स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट हो चुका है। तो ये बैच वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ, क्या वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ आपको मिलने वाला है बाईस सौ निन्यानवे रुपये में। अगर आप इसको एप्लीकेशन से खरीदते हैं, यानी कि अड्डा के ऐप से खरीदते हैं, तो वहां पर आप कॉइन्स का इस्तेमाल करके कुछ और डिस्काउंट पा सकते हैं, यानी कि लगभग सौ रुपये का डिस्काउंट और पा सकते हैं। इफ्को गवर्नमेंट जॉब है नहीं बच्चे, हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट नहीं है, लेकिन गवर्नमेंट से कम भी नहीं है। क्या सारी गवर्नमेंट की सुविधाएं आपको मिलती हैं, जैसी आप लोग उम्मीद करते हो कि गवर्नमेंट सुविधाएं होती हैं, वो सारी सुविधाएं आपको मिलती हैं, नौकरी से कोई निकालता नहीं है। ठीक है, तो इसलिए पूरी गवर्नमेंट तो नहीं है, लेकिन हाँ सेमी गवर्नमेंट आप कह सकते हो। ठीक है, सेमी गवर्नमेंट आप कह सकते हो। एक बार आप नौकरी पा जाओगे तो आप प्रमोशन भी पाओगे और काम भी आपका अच्छे से चलेगा, सैलरी सारी चीज़ें आपको टाइम से मिलेगी, बहुत ज़्यादा वर्कलोड नहीं रहता है, बहुत अच्छी जॉब है, ठीक है, बिल्कुल सरकारी के जैसी, ठीक है, हाँ, लेकिन हंड्रेड परसेंट सरकारी नहीं होती है। चलिए, हाँ, सत्तर परसेंट मान के चलो कि सत्तर परसेंट सरकारी है। क्यों? क्योंकि इफ्को इंडिया का आपका क्या है, बहुत बड़ा कोऑपरेटिव है, फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव है, ठीक है, तो उसमें सारे जो रूल एंड रेगुलेशंस लगते हैं वो गवर्नमेंट के ही लगते हैं, ठीक है। चलिए, क्योंकि उसकी बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट से रेगुलेट होती हैं, इस वजह से क्या हो सकता है सर इफ्को में दो हज़ार उन्नीस से पहले वाले भी दे सकते हैं? नहीं बच्चे, नहीं दे सकते हैं। इफ्को के जो टर्म एंड कंडीशंस हैं, रूल और रेगुलेशंस हैं, वो थोड़े ज़्यादा हैं, टफ हैं, इसलिए उसके उसमें ऐसा नहीं हो सकता। उन्नीस से पहले वाले नहीं डाल सकते, साठ परसेंट से कम वाले भी नहीं डाल सकते। बेस्ट बुक ऑफ एग्रीकल्चर, बच्चे एग्रीकल्चर की बहुत सारी बेस्ट बुकें हैं, आप कोई सी भी मार्केट में जाके परचेज कर सकते हैं, ढेर सारी। वर्ल्ड का सबसे बड़ा है, हाँ बच्चे क्या, हाँ ठीक है। चलिए, तो ये आपका इफ्को का बैच है, ऑलरेडी चल रहा है, तो जो बच्चे कर रहे हैं तैयारी, परचेज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। खास बात ये है, ये है आपका एग्रीकल्चर का महापैक, ठीक है। महापैक बच्चों को समझ में नहीं आता है कि एक्चुअल में महापैक है क्या, ठीक है। महापैक में बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, सोचते हैं कि इतना सारा पैसा हम महापैक में क्यों डालें। एक बच्चे का कमेंट आया था, पूछ रहा था कि सर महापैक में ऐसा है क्या कि हम महापैक को परचेज करें, ठीक है। देखो बच्चे, महापैक में आपको लाइव क्लास मिलेगी, वीडियो कोर्स मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगी और ई बुक मिलेगी, ठीक है। यानी कि सारी चीजें आपको इसमें मिलेंगी, ठीक है। दूसरी चीज, खास बात क्या है, खास बात यह है कि ये महापैक है। जैसे कि अगर आपने महापैक खरीदा, क्या आपने महापैक परचेज किया वाई चार सौ तैंतालीस कोड के साथ, ठीक है, तो महापैक आपने परचेज किया, तो महापैक आप परचेज करेंगे साथ में, जैसे अभी क्या चल रहा है, इफ्को एजीटी का बैच चल रहा है, ठीक है, इफ्को एजीटी का बैच चल रहा है, तो आपको इसी महापैक के अंदर ही इफ्को एजीटी का बैच का भी एक्सेस आपको मिल जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ जो पेपर हो चुके हैं, यानी कि जो हो चुके हैं, हो रहे हैं और एग्रीकल्चर के उनके बैच चल रहे हैं, तो उसका भी एक्सेस आपको इसमें मिलेगा। यानी कि अगर आप एक पैक ये खरीदते हैं, ऐसी सुविधा आप अभी तक आपको किसी भी कहीं भी आपको नहीं मिली होगी, क्योंकि हम लोग क्या चाहते हैं कि बच्चे को दस चीज़ें ना खरीदनी पड़े, एक ही चीज़ में क्या करे वो, एक ही चीज़ में सारी चीज़ें वो पा सके, ठीक है। तो इसलिए इसका नाम महापैक रखा गया है। तो नाम ही सिर्फ महापैक नहीं है, इसके काम महापैक जैसे हैं। और दूसरी चीज़ कि अगर मान लो कल को कोई दूसरी वैकेंसी आती है और उसका हम लोग बैच स्टार्ट करते हैं, ठीक है, तो जिन बच्चों ने महापैक ले रखा है पहले से, ठीक है, उनको सबसे पहले उसका एक्सेस मिल जाएगा, यानी कि वो उसमें भी आके लाइव क्लास कर सकते हैं, ठीक है। उनको डायरेक्ट एक्सेस मिलेगा, उनको किसी से कहने की, कहीं फ़ोन करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, उनके पास तुरंत एक्सेस आ जाएगा। जितने एग्रीकल्चर के बैच आएंगे सारे बैच का एक्सेस उनको मिलता रहेगा। और दूसरी बात बच्चे क्या है कि अभी शायद इसमें ऑफर आने वाला है, तो जैसे ऑफर आएगा हम आपको अनाउंस करेंगे। अभी ये नौ हज़ार कुछ का है, ठीक है, नौ हज़ार का है, शायद इसमें ऑफर आने वाला है, अगर ऑफर आएगा तो हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। तो ऑफर में आपको ये दो साल की वैलिडिटी के लिए मिलेगा। तो अगर आपने इसको परचेज किया तो दो साल की वैलिडिटी तक, कब तक? दो साल की वैलिडिटी तक आप आराम से तैयारी करिए, हम आपकी तैयारी करवाएंगे और आपको कुछ भी परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सारा जो भी नया बैच आएगा उसका सबका एक्सेस आपको किसमें मिलेगा, इसी पैक में मिलता रहेगा। एक नहीं दस बैच आए, दसों की आपको एक्सेस इसमें मिलेंगे, जितने भी एग्जाम होंगे। यानी कि अगर आपने एक बार परचेज कर लिया तो फिर आपको कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये सुविधा मुझे नहीं लगता है कि कोई आपको प्रोवाइड करता होगा, ठीक है। तो हम लोग समझते हैं कि यहाँ पर बच्चों को कितनी तकलीफ होती है, तो ये सबसे बढ़िया है। तो अगर आप लोग परचेज करें तो वाई चार सौ तैंतालीस कोड का यूज़ करें और मैक्सिमम डिस्काउंट पाएँ। बाकी ऑफर आएगा तो आपको हम इन्फॉर्म करेंगे। अभी ये जो ऑफर में है वो आपका नौ हज़ार के आसपास है, ठीक है। और इसको आप ऐप से परचेज करिएगा, जब भी करिएगा वहाँ पर आपको ये नौ हज़ार से कम का मिलेगा, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ों को डिस्कशन किया। और एक बात और बच्चे कि अगर ये अनाउंस होते हैं ऑफर तो लिमिटेड ऑफर्स आते हैं, तो आप लोग कोशिश करना कि उसको रिवील कर सकें। चलिए बाकी मुलाकात होगी कल सुबह साढ़े दस बजे, तब तक अपना ध्यान रखिए और ख्याल रखिए। मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद।